हेलो फ्रेंड्स, Tadka_travels में आपका स्वागत है। आज मैं रेसिपी जो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ उसका नाम है भुना आलू, और जिसे हम भुना आलू मसाला भी बोलते हैं, और ये बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होती है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो आइए अब इसके प्रिपरेशन पे हम चलते हैं। तो इसके लिए मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ा रखी थी और तेल हमारा अब डाल देंगे हम इसमें। तेल गर्म हो चुका है और एक मैंने प्याज लिया था, इसको डाइस्ड में मैंने काट लिया है और टमाटर को भी मैंने डाइस्ड में ही काटा है। इन दोनों को हम फ्राई कर लेंगे इसमें। इसमें दो तीन मैंने हरी मिर्ची डाल दी और इन सबों को हम एक साथ फ्राई करेंगे। ये टमाटर भी मैंने डाल दिया, एक टमाटर लिया मैंने, और टमाटर के पेस्ट बनाना है तो उसमें भी दो तीन टमाटर हम ऐड करेंगे, इसलिए मैंने अभी एक लिया। और इन दोनों को हम अच्छे से भून लेंगे। और आलू बॉयल करके रखा था तीन मैंने, उनको भी मैंने काट के इसमें डाल दिया है। और ज़्यादा इसे भूनना नहीं है, हल्का भून के इसे हम निकाल लेंगे। और इसी कढ़ाई में तेल मैंने और डाल दिया थोड़ा, और तेल हमारा गर्म हो चुका है। इसमें मैंने क्यूमिन सीड डाल दिया, जीरा, और जीरा हमारा चटक चुका है। और अदरक लहसुन का पेस्ट भी मैं इसमें डाल रही हूँ। इसको थोड़ी देर हम भून लेंगे। और प्याज को जो मैंने बारीक बारीक काट के रखा था फाइनली चॉप्ड, उसको भी मैं इसमें डाल रही हूँ। उसको खूब अच्छे से हमें भूनना है, गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम भूनेंगे। और भून इस सब्जी का जैसा कि नाम है कि भुना मसाला, तो इसको हमें भूनना बहुत है, तभी इसका टेस्ट अच्छा आएगा। और ये टमाटर भी मैंने तीन काट के रखे हुए थे, इसको भी मैंने इसमें डाल दिया और इसको भी हम अभी खूब भूनेंगे। और मीन वाइल इधर हम दही मसाला की तैयारी कर लेंगे। इसके लिए मैंने तीन चम्मच दही ले ली है एक बाउल में, और इसमें एक चम्मच हल्दी, डेढ़ से दो चम्मच धनिया पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, कम ज़्यादा कर सकते हैं आप, और नमक स्वाद के अनुसार, और जीरा पाउडर भुना हुआ था उसको भी मैंने एक चम्मच डाल दिया है। और इन सारे मसालों को हम इस दही में मिला देंगे और ये हम अपना दही मसाला तैयार करेंगे। अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया और ये देखिए हमारा दही मसाला बनके बिल्कुल तैयार है। अब नेक्स्ट प्रोसेस पे हम चलते हैं। इधर हमारा प्याज टमाटर भी इधर भून चुका है अच्छे से। इसको दस पंद्रह मिनट मुझे भूनना है अच्छे से। भूनने का आप खास ख्याल रखिएगा। और ये जो दही का मसाला हमने तैयार कर रखा था इसको भी मैं अब इसमें डाल रही हूँ। इसको इसमें डाल के अच्छे से मिलाना है हमें, और मीडियम को लो ही रखना है, हाई नहीं रखना है।
अब इस मसाले को इसमें मिलाते हुए हम अच्छे से, खूब अच्छे से हम इसे फ्राई करेंगे अभी। लगातार स्टर करते रहें आप इसे, ताकि दही अच्छे से मिक्स इसमें हो जाए। और दही को मसाले में मिला के डालने का हमारा रीज़न यही था कि दही इससे फटती नहीं है, ये आप ध्यान रखिएगा ऐसे डालने से। और इसको हमें भूनना अभी खूब है मतलब पंद्रह से बीस मिनट तक लगभग हम इस मसाले को भी भूनेंगे, तभी इस सब्ज़ी का अच्छा टेस्ट आएगा। जैसा कि नाम भी है भुना आलू मसाला। और इसमें मैंने थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया, थोड़ा मैंने कसूरी मेथी हाथ में लेके इसको क्रश कर दिया, इसको भी मैं इसमें डाल रही हूँ। और पंद्रह से बीस मिनट तक इसे हमें भूनना है अच्छे तरीके से, जब तक कि तेल ना छोड़ने लगे सब्ज़ी हमारी, मसाला हमारा। और थोड़ा सा मैंने बिल्कुल पानी डाला है, बिल्कुल थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं डालना है। और पाँच मिनट और थोड़ा सा इसे एक उबाल आने दें हम। बिल्कुल मसाला भून चुका है हमारा और तैयार ही है। और जो सब्ज़ियाँ हमने काट रखी थी उसको भी अब हम इसमें डाल देंगे, जो हमने भून के रख रखा था। ये सारे मैंने इसमें ऐड कर दिए। और अब इसे ज़्यादा पकाना नहीं है क्योंकि सब्ज़ियाँ सारी हमारी भुनी हुई ही हैं। बस मुश्किल से पाँच मिनट और ये बिल्कुल हमारा सब्ज़ी बन के रेडी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और ऊपर से मैंने धनिया की पत्तियाँ बारीक कटी हुई डाल दी हैं और इसकी हम प्लेटिंग कर लेंगे। और सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करिए आप, और अच्छा लगे तो हमें कमेंट बॉक्स में, सेक्शन में ज़रूर हमें बताएँ। पाँच मिनट ढक के मैंने इसे पका दिया है। और ये देखिए बिल्कुल हमारी सब्ज़ी तैयार है, कितनी अच्छी लग रही है और ये टेस्ट में भी बहुत अच्छी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। Thanks for watching.